दोस्तों क्या आप भी अपने keyboard के अंदर आप सेटिंग में आप यहाँ पे परफॉर्मेंस सेटिंग यूज करना चाहते हैं, या आप यहाँ पे पूरा डिटेल्स में पता करना चाहते हैं कि आखिरकार keyboard के अंदर परफॉर्मेंस सेटिंग कैसे यूज करेंगे और इसके अंदर आपको बहुत सारे ऑप्शन मिल जाते हैं, इन ऑप्शनों को कैसे यूज किया जाएगा और इन्हें ऑन करने से क्या होगा और इसे ऑफ करने से क्या होगा और आपके keyboard के अंदर क्या क्या परिवर्तन पड़ेगा, वही मैं आपको इस वीडियो के अंदर पूरा डिटेल्स में बताने वाला हूं। और यहाँ पे मैं आपको फुल जानकारी और पूरा डिटेल्स में आपको मैं परफॉर्मेंस सेटिंग के बारे में आपको बताने वाला हूं। तो अगर आप भी अपने keyboard के अंदर आप इस सेटिंग को पूरा डिटेल्स में जानना चाहते हैं तो यह वीडियो आपको ध्यान से और पूरा वीडियो आपको देखना पड़ेगा, तभी आपको पता चलेगा। तो चलो दोस्तों आज का वीडियो करते हैं स्टार्ट। वीडियो स्टार्ट करने से पहले हमारी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो पसंद आए तो यार वीडियो को लाइक करें और चैनल पर पहली बार आए हो तो Channel Ko SUBSCRIBE Karke Bell Icon On कर लीजिए। अब यहाँ पे आपको थोड़ा ध्यान से देखना है तभी आपको पता चलेगा और ध्यान से आपको सुनना भी है। अब आपको यहाँ पे सेटिंग पे क्लिक करना है keyboard के, और उसके बाद यहाँ पे ये सेटिंग आपको देखने को मिल जाता है। अब यहाँ पे आपको इस पे क्लिक करना है। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे सबसे पहले आपको यहाँ पे सेटिंग मिल जाती है, आपको नंबर रो सेटिंग देखने को मिल जाती है। इस सेटिंग से क्या होता है कि आपके Mobile पर आपको जो अंक देखने को मिलते हैं एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ और जीरो, ये जो आपका नंबर रो देखने को मिलता है ये आपका यहाँ पे शो होगा जब आप यहाँ पे कोई भी लेआउट यूज करेंगे अपने keyboard के अंदर। जैसे आप यहाँ से इसे इनेबल करेंगे, यहाँ से आपको बैक आना है। जैसे आप यहाँ पे बैक आ जाएंगे, अब आपके keyboard के ऊपर यहाँ पे आपको आपका नंबर रो देखने को मिल जाएगा और यहाँ पे आपको सफिक्स में आपको नंबर का रो देखने को नहीं मिलेगा। अब यहाँ पे आपको पता चल गया होगा। इसके बाद यहाँ पे फिर से सेटिंग पे क्लिक करना है, परफॉर्मेंस पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है, यहाँ पे देखने को मिल जाता है शो इमोजी स्विच की, यानी कि इस सेटिंग से ये होता है कि यहाँ पे आपको एक keyboard के आप यानी कि बगल में आपको एक इमोजी का ऑप्शन मिलता है और एक लैंग्वेज का ऑप्शन मिलता है, जहां से आप इमोजी भी सेंड कर सकते हैं और अपने keyboard का आप लैंग्वेज भी चेंज कर सकते हैं। तो अगर आप इसे इनेबल करेंगे तो यहाँ पे आपका लैंग्वेज चेंज करने का ऑप्शन नहीं आएगा। अगर आप इसे यहाँ पे डिसेबल करेंगे तो आपके पास की यानी कि इमोजी का ऑप्शन नहीं आएगा और आपके पास लैंग्वेज चेंज करने का ऑप्शन आएगा। तो अपने हिसाब से आप मैनेज कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आना है, यहाँ पे देखने को मिल जाता है show emoji in symbols keyboard, यानी कि इस सेटिंग से ये होता है कि जैसे आप इस सेटिंग को यहाँ से आप इनेबल कर देते हैं, उसके बाद यहाँ पे आप जब बैक आते हैं keyboard पे आते हैं तो यहाँ पे आपको साइबोल्स नंबर जो देखने को मिलते हैं, इस पे जब आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पे ये सारा आपका इमोजी देखने को मिल जाता है। अगर आप उस सेटिंग को डिसेबल कर देंगे तो आप जब इस पे यहाँ पे क्लिक करेंगे इस साइबोल्स नंबर पे तो आपका ये एक इमोजी देखने को नहीं मिलेगा। और जो मैंने आपको पहले सेटिंग बताया है कि आपका जो यहाँ पे लैंग्वेज और keyboard, तो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। अगर आप यहाँ पे लैंग्वेज सेटिंग को बंद करेंगे तो आपको यहाँ पे keyboard का और यहाँ पे यानी कि आपको इमोजी का ऑप्शन मिलेगा। अगर आप इमोजी का ऑप्शन वहां पे बंद करेंगे सेटिंग तो यहाँ पे आपको लैंग्वेज का ऑप्शन मिलेगा। उसके बाद यहां से सेटिंग पे क्लिक करना है, आपको परफॉर्मेंस सेटिंग पे क्लिक करना है, यहां से आपको नीचे आ जाना है। जैसे आप नीचे आएंगे अब यहां पे आपको लेआउट का सेटिंग देखने को मिल जाता है। यहां पे आपको देखने को वन हंड्रेड मोर सेटिंग मिल जाती है। यहां से अपने keyboard के अंदर आप One handed mode setting enable कर सकते हैं। अगर आप यहाँ पे राइट हैंडेड मोड पे क्लिक करेंगे तो आपका keyboard आपके राइट हैंडेड से हैंडल हो जाएगा और उसके बाद अगर लेफ्ट हैंडेड मोड यहाँ पे इनेबल करेंगे तो यहाँ पे जो आपका keyboard होगा वो आपके लेफ्ट हैंडेड की साइड में आ जाएगा और अपने लेफ्ट हैंडेड साइड यानी कि हैंड से आप मैनेज कर सकते हैं अपने keyboard को। उसके बाद यहाँ पे मिल जाता है keyboard हाइड। अगर आप इस पर क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको बहुत सारा ऑप्शन मिल जाता है। अगर आप नीचे की तरफ करेंगे तो आपका जो keyboard होगा उसका जो साइज इतना होगा वो यहाँ पे बढ़ जाएगा। अगर आप ऊपर की तरफ क्लिक करेंगे यहां पर तो आपका जो keyboard साइज इतना होगा वो आपका छोटा हो जाएगा। तो अब आपको यहाँ पे पता चल गया होगा। उसके बाद यहाँ से आपको कैंसिल करना है। यहाँ पे मिल जाता है आपको इमोजी स्टिकर सेटिंग। ये सेटिंग आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही जरूरी सेटिंग है। इस सेटिंग से क्या होता है कि जब आप किसी को भी आप इमोजी सेंड करते हो तो वहां पे आपको स्टिकर का भी ऑप्शन दे दिया जाता है और वहां पे आपको सजेस्टेड में स्टिकर भी आपको दिखाए जाते हैं अगर आप इस सेटिंग को इनेबल करते हैं तो। जैसे हम आपको दिखाते हैं, यहां से आपको इसे इनेबल करना है, यहां से आपको बैक आना है। जैसे आप बैक आएंगे, अब यहां से आप किसी को भी अगर आप इमोजी सेंड करेंगे, जैसे हम यहां से इसे इमोजी सेंड करते हैं तो यहां पे हमें सजेस्टेड में यहां पे स्टिकर देखने को मिल जाते हैं और यहीं से आप किसी को भी स्टिकर बड़ी ही आसानी से आप सेंड कर सकते हैं। तो अब यहां पे आपको पता चल गया होगा। उसके बाद यहां से आपको करना क्या है, बैक आना है, यहां से आपको सेटिंग पे क्लिक करना है, यहां पे परफॉर्मेंस पे क्लिक करना है, यहां से आपको नीचे आना है और यहाँ पे मिल जाता है आपको इमोजी फास्ट एक्सेस रो। यानी कि इस सेटिंग से ये होता है कि आपके जैसे आप किसी को भी इमोजी सेंड करते हैं या दोस्तों आप यहाँ पे इमोजी किसी को बार बार सेंड करते हैं, ज्यादा से ज्यादा आप सेंड करते हैं, तो उन इमोजी का आपके सामने एक keyboard के ऊपर आपको एक रो देखने को मिल जाएगा और उन्हें आप वहीं पर यूज कर सकते हैं। और जो आपको ये स्टिकर सेटिंग है ये आपका वहां पे काम करता है जहां जहां पे चैटिंग किया जाता है, आपका हर जगह काम नहीं करता है। तो यहाँ पे आपको इसे इनेबल करना है, यहाँ से आपको बैक आना है। जैसे आप यहाँ पे बैक आएंगे, अब आपके keyboard के ऊपर यहाँ पे आपको इमोजी देखने को मिल जाता है, जहां से आपको देखने को मिलेगा एक ये रो आपको देखने को मिल जाता है। तो ऐसे आप इस सेटिंग को यूज कर सकते हैं। उसके बाद फिर से आपको परफॉर्मेंस पे क्लिक करना है, यहाँ से आपको बैक आना है और यहाँ पे मिल जाता है आपको साउंड और यहाँ पे मिल जाता है आपको विब्रेट का ऑप्शन। यानी कि इसका ये दोनों का मतलब ये होता है कि अगर आप इन्हें इनेबल करेंगे तो अपने keyboard के अंदर आप साउंड को मैनेज कर सकते हैं। जैसे आप यहाँ पे अपने keyboard के अंदर टाइपिंग करते हैं तो वहां पे आपको टक टक का आवाज आता है, उसे आप बंद कर सकते हैं। अगर आप कम करना चाहते हैं तो आपको इस पे क्लिक करके उसका आवाज कम भी कर सकते हैं। उसी प्रकार यहाँ पे आपको वाइब्रेशन मिल जाता है, अगर आप इसको वाइब्रेशन को कम करना चाहते हैं तो कम कर सकते हैं, अगर आप इसे बंद करना चाहते हैं तो यहां से आप इसे बंद कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे मिल जाता है आपको पॉप अप, यहाँ पे मिल जाता है पॉप अप ऑन की प्रेस का ऑप्शन। इस सेटिंग से यह होता है कि जैसे आप यहाँ पे इस सेटिंग को इनेबल कर देते हैं या इस सेटिंग को डिसेबल कर देते हैं तो जब भी अपने keyboard के अंदर कुछ भी आप यहाँ पे टाइप करते हैं तो उसका जो पॉपअप आपको देखने को मिल जाता है वो आपको देखने को नहीं मिलेगा। अगर आप बंद करेंगे, अगर आप यहाँ पे इसे इनेबल करेंगे तो ये आपको पॉपअप देखने को मिलेगा। उसके बाद यहां से आपको सेटिंग पे जाना है, परफॉर्मेंस पे जाना है और यहाँ पे आपको एक और सेटिंग मिल जाता है लॉन्ग प्रेस फॉर सॉयबल्स के नाम से। अगर आप इस सेटिंग को इनेबल कर देंगे तो आपको यहाँ पे सॉयबल्स के जितने सारे चिन्ह होते हैं, जितने सारे अंक होते हैं, वो आपको देखने को मिल जाएंगे और लॉन्ग प्रेस पर करने पर आपके सारे के सारे चिन्ह काम करने लगेंगे। उसके बाद आपको इसे यहाँ से इनेबल करना है, यहाँ से आपको बैक करना है। जैसे आप यहाँ से बैक आ जाएंगे, आपके keyboard के अंदर यहाँ पे आपके सारे के सारे सैम्बल के वो चिन्ह आपको देखने को मिल जाएंगे। अब यहाँ से आपको सारे के सारे चिन्ह यूज नहीं करना पड़ेगा, डायरेक्ट आप यहीं से यूज कर सकते हैं। सिर्फ आपको यहाँ पे लॉन्ग प्रेस करना है और यहाँ से आपका वो चिन्ह यहाँ पे आ जाएगा। तो ऐसे आप इस सेटिंग को यूज कर सकते हैं। उसके बाद आपको सेटिंग पे क्लिक करना है, यहाँ से आपको परफॉर्मेंस पे क्लिक करना है, यहाँ से आपको नीचे आना है और यहाँ पे मिल जाता है आपको की लॉन्ग प्रेस डिले। यानी कि इसका मतलब ये होता है कि जब आप यहाँ पे आप लॉन्ग प्रेस करते हैं, जो मैंने अभी, अभी आपको बताया है कि जब आप लॉन्ग प्रेस करते हैं उसका समय आप यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। अगर आप यहाँ पे ज्यादा कर देंगे तो आपको ज्यादा देर लॉन्ग प्रेस करना पड़ेगा, उसके बाद ही यहाँ पे आपका सैम्बल्स का चिन्ह आएगा। अगर यहाँ पे आप कम करेंगे तो यहाँ पे आपका जैसे ही लॉन्ग प्रेस करेंगे उसका तुरंत बाद आपका सैम्बल्स का चिन्ह यहाँ पे निकल के आ जाएगा और आपका टाइप हो जाएगा। तो ऐसे आप यहाँ पे पूरी की पूरी सेटिंग अपने परफॉर्मेंस सेटिंग की आप यूज कर सकते हैं, पता कर सकते हैं और इसी प्रकार आप यूज कर सकते हैं, जो मैंने आपको पूरा डिटेल्स में बता दिया है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो के लिए इतना ही। वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।